किसान साथियों नमस्कार। प्रस्तुत है आज व्यवहारिक खेती का चौथा भाग, जिसमें हम बात कर रहे हैं Biocontrolagents की। किसान साथियों, मैंने बताया था पिछली वीडियो में कि इसे दो श्रेणी में बांटा गया है। पहली है फफूंद और दूसरी थी बैक्टीरिया। आज हम जो ये हमने पांच फफूंद के बेस पर जो इसके उत्पाद मिलते हैं बाजार में, उन पर बात करेंगे। सबसे पहले है उसमें ट्राइकोडर्मा। आप देखिए मैंने यहां पर एसपीपी लिखा है, इसका अर्थ है कि इसकी दो जातियां मिलती हैं। जो इसकी जाति है इसमें इसके दो वेरिएंट कहते हैं उनको। एक मिलता है ट्राइकोडर्मा हर्जेनियम और दूसरा विरिड के नाम से। तो जब भी आप खरीदें हर्जेनियम और विरिड, इन दोनों में बहुत फर्क नहीं है, लेकिन कुछ लोगों का कहना है कि हर्जेनियम अच्छा है, कुछ का कहना है कि विरिड है। इसके बारे में मैं फिर कभी बताऊंगा। ये क्या करता है कि इसमें जो दो मुख्य हमारी बीमारियां आती हैं फफूंद से, जो जमीन में आती हैं, एक है फुजे, Fusarium स्पेसीज, यानी कितने भी टाइप की Fusarium हो उन सबको कंट्रोल करता है, और एक है राइजोक्टोनिया। सबको पता है कि Fusarium से विल्ट होता है, जो हमारे अमरूद के पौधों में सबसे अधिक पाई जाती है, और दूसरी होती है राइजोक्टोनिया सोलानी। राइजोक्टोनिया की ये स्पेसिफिक स्पीसीज है ये सोलानी, जो कि इससे कंट्रोल हो जाती है। ये आलू में बहुत अधिक मात्रा में पाई गई है एंड मैनी मोर, और लगभग इस प्रकार 200 से अधिक fungus को ये कंट्रोल करता है। अब इसका हम प्रयोग किस प्रकार करते हैं और ये कहां-कहां होता है, तो ध्यान रखिए जमीन में पाए जाने वाले बहुत सारे जो फफूंद के बेस पर, फफूंद आधारित जो हमारे शत्रु कीट हैं, उनको खत्म करने के काम आता है। इसका प्रयोग हम जमीन में करते हैं, सोयल में करते हैं, यानी जमीन हो गई हमारी मिट्टी में, और इसको बीज उपचारित में भी करते हैं। और फिर इसको जब हम कोई पौध लगाते हैं, जैसे आप सब्जी की पौध लगाइए या धान की पौध लगाते हैं, तो जब एक जगह से उखाड़ते हैं तो उसे आप उसकी रूट को भी उपचारित कर सकते हैं। कुछ लोगों का कहना है कि इसके बारे में मैंने अपने लेख में एक रेफरेंस भी दिया है, जो रिसर्च पेपर है, कि इसका उपयोग आप स्प्रे में भी कर सकते हैं, जबकि यहां पर वैज्ञानिकों के दो मत हैं। बहुत से हैं, जैसे मैंने डॉक्टर राजन से बात की थी तो वो कहते हैं कि इसका उपयोग कभी भी आपको स्प्रे में नहीं करना चाहिए, ये केवल जमीन के लिए है और जड़ों के लिए है। लेकिन मुझे कुछ हल्के से प्रमाण मिले हैं कि अगर इसका उपयोग कुछ विशेष फसलों में किया जाए तो वहां पर थोड़ी पैदावार बढ़ जाती है। मेरे एक मित्र हैं धर्मवीर सिंह जी, वो इसका प्रयोग अपने अमरूद पर स्प्रे करने में करते हैं और आम पर भी करते हैं।
ये ऐसा मुझे मिला है कि कुछ रोगों जैसे ब्लाइट रोग है, पाउडरी मिल्डो है या डोरी मिल्डो है, इसको कंट्रोल करने में फॉइलर स्प्रे में सहायता मिलता है। पैसिलोमाइसिस लेना।
किसान साथियों, अब इसके बारे
आप सबको पता होगा कि अमरूद में बहुत अधिक नीमाटोड की प्रॉब्लम आती है। तो ये विभिन्न प्रकार के नीमाटोड जिसमें रूट नोट भी होता है और भी कई प्रकार के, ये मुख्यतः आपको आ, उसमें पाया जाता है, अमरूद में पाया जाता है। कई प्रकार के नीमाटोड को आपको कंट्रोल करने के काम आता है। ये फफूंदनाशक है, इसका प्रयोग केवल हम जमीन में करते हैं, इसका स्प्रे नहीं किया जा सकता। और ये ध्यान रखना है कि जब हम जमीन में इसका प्रयोग करते हैं तो वहां पर टेम्परेचर अधिक नहीं होना चाहिए। जमीन का टेम्परेचर सामान्य से 25-30 डिग्री के आसपास होना चाहिए। इसको अगर आप कंपोस्ट के साथ मल्टीप्लाई कर पौधों की जड़ों में लगाएंगे, यानी जमीन में लगाएंगे, तो आपको इसके बहुत अच्छे लाभ मिलेंगे। इसे आप ड्रिप से भी दे सकते हैं, इसे ड्रिंचिंग भी कर सकते हैं। लेकिन एक बात का ध्यान रखना है, जितने भी ये Biocontrolagents हैं, इनको अगर आपकी जमीन में कार्बन की मात्रा अधिक होगी या अच्छी होगी, या आपने वहां पर गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट दिया हुआ हो, तब बहुत कारगर होते हैं। लेकिन इसमें एक छोटी सी समस्या है, अगर आपके खेत में नीमाटोड आ गया तो पहले उसको उपचारित करना पड़ेगा, उसके बाद आप इसका प्रयोग करें तो ये आगे से उसे आने में रोक देगा। क्योंकि जितने भी Biocontrolagent हैं वो प्रिवेंटिव हैं, क्यूरेटिव नहीं, यानी वो पहले से सुरक्षा कर सकते हैं, आने से रोक सकते हैं, लेकिन आने के बाद बहुत कठिन होता है इनके लिए और आपको बहुत परिश्रम करना पड़ेगा। अब हम बात करते हैं बवेरिया बशियाना करने में। इसका हम फोलियर स्प्रे कर, करते हैं, लेकिन इसको हम सोयल में भी देते हैं। अब इन दोनों में कब कब काम करता है? जो फोलियर स्प्रे है वो जो आपकी सुंडी होती है या इल्ली होती है जिसे कैटरपिलर कहते हैं, या तने में छेद करने वाला कीड़ा होता है, या जो घुन वेविल बोलते हैं जिसे हमें होता है, या बग जो खटमल की तरह का होता है या जूं की तरह का होता है, या इसमें जो ग्रब, ये जो व्हाइट ग्रब होती है और जो जमीन में पाए जाने वाले कीड़े होते हैं, उसके लिए आप इसे जमीन में इस्तेमाल कर सकते हैं, ये जमीन में इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन इसका प्रयोग अगर आप उसको स्प्रे में करेंगे तो आपको बहुत अधिक लाभ मिलेगा। और अगर आपके यहाँ व्हाइट ग्रब की समस्या है तो इसको मेटारिजियम के साथ मिलाकर कंपोस्ट में मल्टीप्लाई करके आप पूरे खेत में डालिए तो आपको बहुत हद तक इससे निजात मिलेगी। अगर 2-3 बार कर लेंगे तो पूरे खेत से आपकी इसकी समस्या समाप्त हो जाएगी।
इस श्रेणी
श्रेणी में चौथा है मेटारिजियम एनेसेपोली। मेटारिजियम एनेसेपोली जो है ये आपको जमीन में भी इसका प्रयोग कर सकते हैं और इसका प्रयोग हम फोलियर स्प्रे में भी कर सकते हैं।
यानी पौधों के ऊपर छिड़काव भी कर सकते हैं, जमीन में भी कर सकते हैं। जमीन में भी जो है ये रूट वेविल एक कीड़ा होता है, उसमें काम आता है, और जितने भी जो फोलियर स्प्रे है वो उड़ने वाले कीट होते हैं उनमें काम आता है। लेकिन जमीन में ये जापानीज बीटल होती है और जो व्हाइट ग्रब होती है, सफेद कीड़ा, अभी मैंने बताया था बवेरिया बसियाना में, अगर इसका प्रयोग बवेरिया बसियाना के साथ स्प्रे में या जमीन में करेंगे तो आपको बहुत अधिक लाभ मिलेंगे। और व्हाइट ग्रब के लिए तो ये रामबाण चीज है, लेकिन इसका प्रयोग कभी भी गर्मी में स्प्रे में नहीं करना चाहिए। इसका प्रयोग हमेशा जब बरसात का मौसम हो तब करें, या हल्की सी ठंड आ चुकी हो तब करें। अब हम बात करते हैं वर्टिसिलियम लेकानी की। वर्टिसिलियम का प्रयोग केवल हम फोलियर स्प्रे में करते हैं, यानी जो हम स्प्रे करते हैं केवल उसमें ही प्रयोग ले सकते हैं, इसका जमीन में प्रयोग नहीं करना है। ये जो सफेद मक्खी आती है जो कि काफी हद तक जो हमारी सब्जियां होती हैं उनमें पाई जाती है, थ्रिप्स जो हमारी नींबू में बहुत बड़ी, सिट्रस की बहुत बड़ी समस्या है, और एफिड्स जो हमारे Amrood में भी आता है, ब्लैक एफिड्स भी होता है इसमें, और एक होती है मिलीबग जो अब बरसात में अधिकतर पौधों में आती है, जो फलदार वृक्ष है उनमें भी आती है, और मैंने तो ये देखा है कि ये डेक वगैरह इनमें भी काफी हद तक आती है। तो मिलीबग्स का एक उपचार ये भी है कि आप इसको फॉइलर स्प्रे में वर्टिसिलियम लेकानी को कर सकते हैं। मैं वर्टिसिलियम लेकानी और बवेरिया बसियानी दोनों को कर देता हूं स्प्रे जो है ना, लेकिन इसमें जो है हमें ये ध्यान रखना है कि कौन सा जो फफूंद है, कौन से दो मिला सकते हैं, क्या बैक्टीरिया के साथ मिला सकते हैं, मिला सकते हैं तो कौन से बैक्टीरिया के साथ मिला सकते हैं, ये सब मैं आपको अगले भाग में बताऊंगा, यानी अगली वीडियो में बताऊंगा डिटेल से।
साथियों, अभी मैं।
जो हमारा ये बैक्टीरिया है इनमें सबसे पहले सुडोमोनास फ्लोरोसेंस, इसका मैं बहुत प्रयोग करता हूं, और धान और गेहूं में अगर ऐसे आप जमीन में प्रयोग करते हैं तो मुझे बहुत अच्छे रिजल्ट मिले हैं। इसके कारण धान और गेहूं को बिना किसी केमिकल कीटनाशक के मैं उगाने में सफल हुआ हूं। तो ये जो है बेसिकली ये जमीन में और बीज उपचार में और जो पौधे होते हैं जैसे धान लगाते हैं या सब्जी लगाते हैं उनकी जड़ों के उपचारित करने के भी काम आता है। और इसका प्रिय, इसका प्रयोग जो है ना स्प्रे में भी बहुत आश्चर्यजनक रिजल्ट देता है। जो छोटे-छोटे कीट आते हैं, अगर जो, जो जैसे एक बहुत पतले तितली से छोटे होते हैं जो अक्सर कर धान में भी पाए जाते हैं, वहां पर इसका प्रयोग मुझे बहुत अच्छा लगा और सब्जियों में भी इसके आश्चर्यजनक रिजल्ट हैं स्प्रे के लिए।
बेसिकली ये जो पाइथे, पाइथियम नाम की जो fungus होती है या ये जो फाइटोपथोरा आता है हमारे जो Amrood में, नींबू में पाया जाता है, राइजोक्टोनिया नाम की fungus है या Fusarium है, तो Fusarium के जितनी भी स्पीसीज हैं वो सब इसमें इस ये उन ये जो सुडोमोनास फ्लोरोसेंस है इनको कंट्रोल करने में बहुत सहायक होता है। ये तो मैंने कुछ मुख्य लिखी हैं, इस प्रकार की पता नहीं कितनी सौ से भी अधिक fungus हो सकती हैं जिनका के अभी भी ढूंढ रहे हैं कि कौन सी होती है। लेकिन आप ये समझिए कि जमीन में अगर इसे आप स्प्रे करेंगे या जो रूट सीड ट्रीटमेंट करेंगे तो आपको इसके जो है ना आश्चर्यजनक रिजल्ट मिलेंगे। इसी प्रकार जो दूसरा है बेसिलस सबटिलिस, ये भी एक बैक्टीरिया आधारित सूक्ष्मजीवी है जो कि एस्पेरजिलस fungus होती है। उसका कोई भी वेरिएंट हो, कोई भी जाति हो तो एस्पेरजिलिस की, उन सबको कंट्रोल करने काम आता है। पाइथियम में भी काम आता है, फाइटोपथोरा में भी आता है और Fusarium में भी। ये भी सोयल में, सीड में और रूट में इसका स्प्रे नहीं करते हैं, तो ये केवल उनमें काम आता है। तो अगर आप, मैं करता हूं ट्राइकोडर्मा और ये सुडोमोनास और बेसिलस सबटिलिस अगर कर लेते हैं तो बहुत सारी fungus को आपके ये खत्म कर देता है। जो इसमें अंतिम है बैक्टीरिया का जो तीसरा है, ये मैंने तीन बताई हैं और पांच मैंने बताई थी fungus, तो मैं कुल आठ Biocontrolagents की अपनी सीरीज में बात कर रहा हूं। तो बेसिलस थुरिंजिएंसिस जो है ये जो स्प्रे के काम आता है, मुख्य रूप से इसका हम प्रयोग स्प्रे में करते हैं। ये सुंडी, इल्ली या जो इस प्रकार के कीट होते हैं, जो तने में छेद करने वाला कीट होता है, जो एक घुन लगता है, वेविल जिसे बोलते हैं, और जो एक टिड्डा होता है फुदकने वाला कीड़ा, उसको लीफ ऊपर को प्रयोग करता है, और जो बग है यानी मिली बग में भी इसका प्रयोग कर सकते हैं, इसका स्प्रे कर सकते हैं। तो जैसे बेसिलस थुरिंजिएंसिस और वर्टिसिलियम लेकानी, एक बार उसको करिए, एक बार इसको करिए। अब हम ये सवाल उठता है कि जब एक ही बीमारी में दो प्रयोग होते हैं, क्या इन दो को हम प्रयोग कर सकते हैं? जैसे ट्राइकोडर्मा एक fungus है और सुडोमोनास और बेसिलस सबटिलिस एक बैक्टीरिया है, क्या हम दोनों को मल्टीप्लाई इकट्ठा कर सकते हैं? क्या हम इनको गुड़ और पानी के साथ मल्टीप्लाई कर सकते हैं? इस पर वैज्ञानिकों के अलग-अलग मतभेद हैं, तो उनके अनुसंधान क्या कहते हैं मैं उसे बताऊंगा। इसको कर भी सकते हैं, लेकिन अधिकतर लोग जिस प्रकार कर सकते हैं उससे नुकसान अधिक होता है, लेकिन इसको कर सकते हैं और उसकी क्या लिमिटेशंस होंगी ये सब मैं आपको अगले भाग में बताऊंगा। और इसी के साथ फिर मेरा ये Biocontrolagents का हो सकता है कि अगला एक भाग हो या दो, अधिक मैक्सिमम दो भागों में ये संपूर्ण हो जाएगा। आज तक जो मैंने बताया है, आप डिस्क्रिप्शन में जाइए, एक क्लिक लिंक करिए और वहां से एक डॉक्यूमेंट लोड कर, डाउनलोड कर लीजिए। उसमें जैव नियंत्रण की जो व्यवहारिक खेती नंबर एक से लेकर आज चार तक की जितनी बातें मैंने बताई हैं, वो सब लिखी हैं। उसके अलावा अगर आपको मुझे किसी बात पर शक हो, मेरी किसी बात पर भी, तो पहला मैंने बताया है कि अमित भटनागर क्लासेज पर जाइए, वहां देखिए, वहां प्रमाण मिलेंगे आपको। और जो मैंने उसमें रेफरेंसेस दिए हैं उन पेपर्स को डाउनलोड करिए, उसमें प्रमाण मिलेंगे। मैं तो सिर्फ आपको साधारण भाषा में इनको बताने की, समझाने की कोशिश कर रहा हूं, जिससे कि आप इनका प्रयोग सही प्रकार कर सकें। बाजार में कैसे मिलते हैं ये, कौन सा लेना चाहिए, कितनी मात्रा होनी चाहिए, क्या हम इन दो को मिला सकते हैं, इनमें से कुछ बातें मैं अपनी पुरानी वीडियो में कर सकता हूं जो बहुत अधिक पसंद की गई हैं, लेकिन फिर भी सारांश में मैं अगली वीडियो में बताने की कोशिश करता हूं। इसी के साथ विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।